Supreme Court के Judges, High Court के Judges जरूर इसको देखें और आत्मी चिंतन करें कि भारत की न्याय प्रणाली कहां पहुँच गई है। भारत में टोटल पांच करोर केसेज तो हो हैं जो डिस्टिकोट, High Court, Supreme Court में हैं। इसका मतलब पांच करोर परिवार न्याय की आसा में बैठा हुआ है। भारत में न्याय की आस में बैठे हुए हैं। और ये पांच करोर केस तो हो है जो डिस्टिकोट, High Court, Supreme Court में है। इसके पैरलल हमारे देश में एक और जूडिसल सिस्टम है। उसको कहते हैं तसिलदार, SDM, ADM, DM, Commissioner जहां पे चकबंदी के मुकदमे चलते हैं। वो इस पांच करोड में counted नहीं है। तसिलदार क्या मुकदमा होता है, SDM क्या मुकदमा होता है, ADM क्या होता है, DM क्या होता है। चकबंदी अधिकारी जिसको CEO कहते हैं, DDC कहते हैं, SOC कहते हैं, वो इसके पैरलल में हैं। और पांच करोड मुकदमे वहाँ पे भी चल रहे हैं। इसका मैं लाइब एक्जमपल देना चाहूंगा, भारत की Black Justice System का। 1985 में जौनपुर में एक 10 भीगे जमीन का मुकदमा शुरू हुआ था। अभी वो सबसे नीचे पायदान पे है, जिसको कहते हैं चकबंदी अधिकारी। 1985 में मुकदमा शुरू हुआ, 2023 आ गया, लगबग 37 साल बीच चुके। 37 साल में यह नहीं हो पाया कि असली विल किस कौन सी है। या भी 35 साल और लगेगा, सतर साल लगेगा, सेकंड जनरेशन मुकदमा लड़ रही है। आर लेडी सेकंड जनरेशन मुकदमा लड़ रही है और इसी स्पीड से काम हुआ तो मुझे लगता है थर्ड जनरेशन आके मुकदमा जाके तब जाके सुप्रीम कोड पहुंचे गजांपल एक ग्लेरिंग एक्जांपल आपको देता हूँ 1971 के वार में पाकिस्तान में बम फेकने वाले पाकिस्तान के फाउजियों के बहुत सारे बैंकर तोड़ने वाले एक करणल कभोत्रा है पंचकुला में रहते हैं दुस्मनों के उन्होंने दाथ तोड़ दिये आज 2000 से उनके मकान पे किसी ने कबजा किया हुआ है 2023 आ चुका है तेज साल में वो अपने मकान को नहीं छोड़ा पाए अभी मामला पंचकुला की डिस्टिक कोर्ट में है उसके बाद चंडीगर हाई कोर्ट जाएगा फिर सुप्रिम कोर्ट जाएगा तो तेज साल में वो सबसे नीचे पैदान पे हैं वास्तविक्ता ये है अंग्रेज च लूट ने बाटने के लिए बनाए गया था चूणकि कानून वही चल रहा है। है किताबे वही है विवस्था वही है कानून वही है तो सभाविक सी बात है जस्टिस होगा कहां से जस्टिस कैसे होगा हम 2023 में 1860 का इंडियन पिनल कोड लेके घूम रहे 1861 का पुलिस एक्ट लेके घूम रहे गवाहों के बयान 1872 के कानून से हो रहे हमने सब कुछ वर्ड क्लास कर लिया लेकिन अपने जस्टिस सिस्टम को कमपेर करनी की कोशिस ही नहीं किया जितने में एक एरपोर्ट बनाने में 25,000 करोड की लागत आती है अगर हमारी सरकारों एक एरपोर्ट की कीमत जुडिस सिस्टम पे खर्च कर दिया होता तो हमारी नयाएक जरुस्ता अच्छी हो गई होती है आज घटिया चुकी accountability नहीं है जुडिस सिस्टम में कोई accountability नहीं है किसी के साथ न्याय हो जाए अन्याय हो जाए कोई फरक नहीं पड़ता निर्दोस क जेल हो जाए, जज की कोई accountability नहीं, दोसी को बेल हो जाए, जज की कोई accountability नहीं, लाखो लाख लोग जेल में सड रहे हैं, लाखो धोके बाज, ब्रश्टाचारी बाहर घूम रहे हैं, मूल कारण है, black justice system, आपने बहुत अच्छा आपने इस पे web series बनाया है, और इस देश में, world class airport, world class highway, world class shopping mall, सब कुछ world class बना लिया, in fact, अपना mobile का data सुरक्षित रखने के लिए, हमारे सांसत विधायक judge, आईफोन भी use करते हैं, अमेरिका का आईफोन यूज करते हैं, हमारा data सुरक्षित हो जाए, लेकिन भारत सुरक्षित हो जाए, उसके लिए ये नहीं देखते ह जापान में कौन सा कानून है, अमेरिका में कौन सा कानून है, सिंगापूर में क्या अच्छा चल रहा है, कनाडा में rent का मामला एक डेट में खतम होता है, सिंगापूर में भी कुस दिन पहले एक विक्ति के पास 900 ग्राम गांजा पाया गया, उसको फासी हुई है, दुबा अपराद करने वाला जो पीडित होता है वो चाहता है जल्दी उसको नयाय मिल जाए अपराद करने वाला चाहता है मुकदमा लंबा चले भारत का नयाइक सिस्टम अपराद करने वाले के साथ खड़ा है बलातकारी चाहता है उसका मुकदमा तीस साल चलता है भू माफिया चा ट्राइफिकर के पक्ष में है, नकसलियों के पक्ष में है, मावादियों के पक्ष में है, जो लोग देजविवधी काम कर रहे हैं, उनके पक्ष में है, 40 साल 50 साल के बाद किसी व्यक्ति ने मिलावट करके लोग के लोग का स्वास खराब कर दिया उसको 50 साल के बाद सजा हो रही है इस बीच उसने कम-सकम पता नि कित्ने लोग का और भी कर दिया तो यह जो justice system होता है दवा की तरीके काम करता है जैसे दवा अच्छी होती है बिमारी तुरन ठीक हो जाती है अगर दवा घटिया होती है बिमारी बढ़ जाती है दवा खाने के बाद सरीर as it is नहीं रहता या तो बिमारी ठीक होती है या तो बिमारी बढ़ती है अगर कोई आदमी एक गाव में किसी के साथ कुछ गलत कर दे उसको छे महीने के अंदर सजा हो जाए, साल भर के अंदर हो जाए दूसरा अपराद वहां नहीं होगा लेकिन अगर उस व्यक्ति को पनिस्मेंट नहीं मिला तो सवाविक सी बात है उसने उसको और मोटिवेट कर दिया केतनी ऐसे बुखार है, तुरंट दो गोली खाई है, बुखार ठीक हो गया लेकिन अगर आपने दवा नहीं खाई या गलत दवा खा लिया तो टाइफाइड होगा या नीमूनिया होगा दुर्भाग यवस यह हमारा जिस्टिस सिस्टम यही कर रहा है आज की रेट में जितनी समस्याएं है चाहे वो घुस खोरी है, जमा खोरी है, मिलावाट खोरी है, काला बजारी है नसा तसकरी है, मानो तसकरी है, सोना तसकरी है ड्रग स्मगलिंग है यह नकसलवाद है, यह मावाद है, यह कटरवाद है, जो भी समस्याएं है उसका एक बहुत बड़ा कारण यह है कि हमारा जिस्टिस सिस्टम उसको टेकल नहीं कर पा रहा है उसको पकड़ नहीं पा रहा है और इसलिए भारत में आराज़कता है मैं तो इतने जानता हूँ ऐसी कोई बीमारी नहीं, जिसकी कोई दवाई नहीं ऐसी कोई समस्या नहीं, जिसका कोई समाधान नहीं हम हर चीज के लिए बाहर से चीजे खरीदते हैं हम यह क्यों नहीं देख रहे हैं कि आखे चाइना का जिस्टिस सिस्टम कैसा है नरायन बेठी हुई है यह लगातार फाल्स केसे के खिलाफ मैं देखता रहता हूं एक्टिव रहती है एक कानुव बन जाए नार्को पॉलीगरा ब्रेन मेपिंग और कंप्लेंड पर अंडर्टेकिंग ले लिया जाए कि जो कुछ मैं सिकायत कर रहा हूं इसके लिए मैं अप फरजी गवाही से परिशान है फरजी एफ आई यार से परिशान है हजारों परिवार परिशान है कई बार देखा गया कि जो फेमिली के केसे होते हैं उसमें कितने सारे फेक केसे भी आ रहे हैं तो जो वास्तों में दोसी हैं उनको पनिस्मेंट नहीं मिल पा रहा है जो नि लोग अपनी जमीन छोडाने में 30-30 साल लड़ना पड़ रहा है, 35 साल लड़ना पड़ रहा है, अगर 30 साल, 35 साल के बाद ककड़ी, उसको अपनी जमीन मिल भी गई, उसके साथ नयाय कहा हुआ, 35 साल मुसका टाइम बरबाद हो गया, 35 साल मुसका पैसा बरबाद हो गया, 35 साल तारीक पर तारीक जहली है और मैं तो डिस्टिक कोट में कई बार जाके देखा ऐसे परिवारों को देखता हूँ जिनके पास बस से आने के लिए पैसा नहीं है साइकल से आते हैं ऐसे परिवारों को देखता हूँ जो चाय नहीं पी सकते अपने पैसे से विचारे घर से अदाल्तों में नियाय हो नहीं रहा है, बेल की नियाय भीक रहा है, जिनके पास पैसा है, उन्होंने कितना बड़ा क्राइम किया हो, murder किया हो, rape किया हो, उनको जबानत हो रही है, और जिनके पास नहीं है, वो बिचारे जिल में सड़ रहे हैं कई बार तो murder किया X Annun Singh ने लेकिन X Annun Singh बाउबली थे उन्होंने थानेदार को 20 लाग रूपे दिया वो Y Annun Singh को लिया के जिल में डाल दिया नाम होई है, अब उसके बाद क्या हुआ, 20 साल मुकदमा चला, और फिर सबूत के भाव में छूट गया, तो जिसने murder किया, वो तो कभी जेल गया है नहीं, एक निर्दोस जेल गया, 10-20 साल के बाद उसने अपना जमीन बेचा, सब कुछ किया माबाप सब कुस तवा हो गए, फिर वो सबूत के भाव में छूट रहा है, तो सबूत के भाव में अगर 20 साल के बाद छूट भी गया हो, उसका 20 साल कौन लोटाएगा उसके 20 साल के लिए कौन जिम्मेदार है उसके 20 साल जो बरबाद हुआ उसके लिए सम्मेदान की सपत लेने वाले जिम्मेदार है, सम्मेदान के प्रियंबल में लिखा है, हम आपको जस्टिस देंगे, हम आपको न्याय देंगे न्याय देने की जिम्मेदारी किसकी? जिन्होंने सपत लिया सपत कौन लेते हैं जजज लेते हैं सांसद विधायक मंत्री लेते हैं तो आज की रेट में अगर लोगों को न्याय नहीं मिल रहा है तो इसके लिए वही जिम्मेदार है जो सम्मिधान की सपत लेते हैं सम्मिधान की सपत लेने वालों को वेतन भत्ता गाड़ी बंगला इसलिए मिलता है कि लोगों को न्याय मिल सके फास जस्टिस मिले, complete जस्टिस मिले, unfortunately complete जस्टिस मिलने में तो 50-60 साल लग जाता है फास जस्टिस तो सपना हो गया है इसलिए आज आपने जो ये वेब सीरीस बनाई है मैं आपको धन्यवाद देता हूँ एक ऐसे विशेप है जिसमे कोई टच नहीं करता लेकिन जिससे करोड़ों लोग पीडित है मैंने का दा पांच करोड़ लोग सीधे डिस्टिक कोट, हाई कोट, सुप्रिम कोट के केसे से पीडित है और पांच करोड़ मुकर में सोसी डीडीसी तसिल्दार कहां चल रहा है तो अगर पांच करोड़ से 30 करोड़ों लोग इधर पीडित है तो उधर भी पीडित है वास्तों में बहुत बड़ी संख्या भारत में इसी से पीडित है और आपराद भ्रस्टासार और जितनी वेराजकता चल रही है उसका मूल करण भी है जस्टिस सिस्टम अच्छा हो जाए, कानून सक्त हो जाए, कानून का खौफ पैदा हो जाए नयायपालिका का खौफ पैदा हो जाए, और ये थाने जो दलाली के अड़े बन गया है टस्टीर जो दलाली के अड़े बन गया है, डिस्टिक कोण जो कमिशन खौरीक अड़े बन गया है अगर इस के अगर एक कंटोल हो जाए, तो वास्तों है भारत में फिरसे रामराज जा सकता है अगर जुडियो सिस्टेम अच्छा हो जाए जो राम राज की कलपना है धर्म की जै हो अधर्म का नासो ताडियों में सद्भावना हो विशो का कल्याण हो मुझे लगता उसको फिर से जीवित किया सकता है आपने मुझे बुलाया अपको धन्यवाद देता हूं और ये फिल् करवा सच आप लिखते रहिए करवा सच गाते रहिए लोग आज की रेट में यंग जनेरेशन करवा सच सुनना चाहती है मीठे जूट ने इस देश में सुगर डाइबिटीज पैदा कर दिया भारत कि वह लोग डाइबिटीज से नहीं पीडित हैं बलकि हमारी बेवस्था को डाइबिटीज लो हो चुका है